Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन। ओके, ये है अपना Worksheet 6 और इसके पहले के जो भी वर्कशीट है ना, इसको हम लोग सॉल्व कर लिए हैं और उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, वहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो आइए हम लोग वन बाय वन सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट हम लोग अभी देखेंगे क्वेश्चन नंबर वन का पहला है थ्री एक्स को सब्ट्रैक्ट करना है किससे, फाइव एक्स से। यहाँ पे लिखा हुआ ना फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब क्या हो रहा है ना, ये जो हमारा है सेकेंड टर्म, इसमें हमको फर्स्ट टर्म को माइनस करना है। ओके, ये अपना मीनिंग हो रहा है। तो आइए हम यहाँ पे लिखेंगे ए नंबर पे। तो अभी देखिए हम ए नंबर पे नोट कर लेते हैं, हमको किस में सब्ट्रैक्ट करना है, फ्रॉम फाइव एक्स से निकालना है। तो पहले हम यहाँ नोट करेंगे five x, okay five x लिखे और इसमें हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट करना मतलब माइनस करना, तो माइनस हम किए थ्री एक्स, ये देखिए थ्री एक्स। ओके, ये हो गया। अब देखिए जब भी हमको सब्ट्रैक्ट करना है तो हम लोग क्या ध्यान देंगे ना, जो न्यूमेरिकल कोफिशिएंट है, तो यहाँ न्यूमेरिकल कोफिशिएंट क्या है आपका फाइव है और यहाँ क्या आपका न्यूमेरिकल कोफिशिएंट है माइनस में थ्री है। तो अब बताइए ये प्लस में फाइव है हमारे पास, ये माइनस में थ्री है, दोनों को अगर हम कैलकुलेट करते हैं, आने के दोनों का डिफरेंस निकालते हैं तो हमको क्या मिलेगा। तो देखिए जब भी डिफरेंट साइन हो तो हम लोग क्या करते हैं उस केस में ना, बड़े वाले नंबर में छोटे वाले नंबर को माइनस कर देते हैं। तो फाइव माइनस थ्री कीजिए, आपको क्या मिलेगा टू। और यहाँ पे चेक कीजिए बड़ा वाला नंबर कौन सा है आपका, बड़ा वाला नंबर है फाइव, उसका साइन क्या है प्लस, तो यहाँ पे क्या लगाएंगे प्लस टू, ठीक है, प्लस टू लगाना है। जो भी बड़ा नंबर हो, बिगर नंबर जो भी हो, उसी का हमको साइन देना है, ये ध्यान रखना है हम लोग को। जब भी साइन देंगे तो बड़ा नंबर का देना है सब्ट्रैक्ट करने के बाद, ठीक है, ये हम लोग जान गए। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा प्लस टू, तो हम प्लस लिखेंगे नहीं, हम डायरेक्ट क्या लिखेंगे यहाँ पे टू। ओके, यहाँ पे कोई भी साइन नहीं लिखेंगे, इसका मतलब हो रहा है कि ये टू मेरा प्लस में है और इसके साथ जो x है वो हम यहाँ पे पुट करेंगे। क्योंकि x अपना क्या होता है, ये जो x आप देख रहे हैं ये हमारा क्या है ना वेरिएबल है, हम लोग जानते हैं, पिछले वीडियो में हम लोगों ने देख लिया है। ओके, ये हमारा वेरिएबल कहलाता है, ठीक है। चलिए इस तरह से फर्स्ट क्वेश्चन अपना हो गया। अभी हम बी नंबर को चेक करते हैं कि बी नंबर पे हमारे पास क्या है। तो ये है हमारे पास फोर ए को माइनस करना है किससे, थ्री ए से। ये देखिए हमारे पास थ्री ए है, इसमें हम माइनस करेंगे क्या, फोर ए। तो आइए हम बी नंबर पे नोट कर लेते हैं। पहले हमको नोट करना पड़ेगा थ्री ए और इसमें हमको माइनस करना पड़ेगा क्या, फोर ए। तो फिर से हम न्यूमेरिकल कोफिशिएंट की बात करेंगे। तो यहाँ पे देखिए न्यूमेरिकल कोफिशिएंट क्या है मेरा, थ्री है, और यहाँ पर क्या है मेरा माइनस में फोर है। ओके, तो हम यहाँ पे पहले नोट करते हैं थ्री, ये हमारा प्लस में है और ये हमारे पास फोर माइनस में है। देखिए दोनों के दोनों जो नंबर हैं, दोनों न्यूमेरिकल कोफिशिएंट हैं और दोनों का साइन डिफरेंट है, एक माइनस में है, एक प्लस में है और दूसरा माइनस में है। ओके, तो जब भी डिफरेंट साइन होता है तो हमको क्या करना पड़ता है, सब्ट्रैक्ट करना पड़ता है।
तो अब बताइए यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमको क्या मिलेगा। तो ये डिफरेंस लेंगे तो फोर, यहाँ पे देखिए फोर माइनस थ्री करेंगे हम तो हमको क्या मिलेगा, वन मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आ, बड़ा नंबर कौन है, न्यूमेरिकल वैल्यू किसका ज़्यादा है, तो ये हमारे पास फोर और फोर का साइन क्या है, माइनस है, तो यहाँ पे आप माइनस लेंगे, ठीक है। समझ गए ना हम लोग कैसे कर रहे हैं। आइए अब यहाँ पे हम आंसर लिखेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस में वन आएगा और यहाँ पर ए आएगा। तो आप गौर कीजिएगा, हम लोग वन जब रहता है कोएफिशिएंट तो हम लोग उसको नोट नहीं करते हैं, तो हम वन को यहाँ से क्या करेंगे, हटा लेंगे, हम केवल क्या लिखेंगे, माइनस ए। तो हमारा आंसर क्या हो गया, माइनस माइनस वन हमारा, माइनस ए हमारा आंसर हो गया, ठीक है। इस तरह से हमने बी नंबर को सॉल्व कर लिया। चलिए हम लोग सी नंबर को सॉल्व करते हैं। तो देखिए सी नंबर पे हमारे पास क्या है ना, एक्स स्क्वायर है, इसमें हमको माइनस करना है क्या, thirteen x square. Okay, clear हो गया। हमको क्या करना है, पहले हम लोग लिखेंगे एक्स स्क्वायर, उसमें माइनस करेंगे थर्टीन एक्स स्क्वायर को। ओके, तो आइए हम सी नंबर पे यहाँ पे नोट कर लेते हैं। हमने लिखा एक्स स्क्वायर और इसमें हमको माइनस करना है कितना, thirteen x. Okay, thirteen x square, ये हमने नोट कर लिया। चलिए अब हम क्या करेंगे, न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट को चेक करेंगे यहाँ पे। तो आप देखिए न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट आपको क्या दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ पर दिख रहा है प्लस में वन, कोई भी नंबर नहीं है मतलब प्लस वन है। ओके, तो ये हमारे पास प्लस वन यहाँ पे है। ओके, और यहाँ पर क्या है, माइनस में थर्टीन है। तो आप देखिए दोनों का हमको क्या करना पड़ेगा, डिफरेंस निकालना पड़ेगा। तो देखिए दोनों का हम डिफरेंस कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे थर्टीन में हम माइनस कर लेंगे वन को, तो हमको क्या मिल जाएगा, ट्वेल्व। ठीक है, अब जो बड़ा नंबर है उसका हम क्या करेंगे ना, जो बिगर नंबर है, तो यहाँ पे चेक करते हैं हम लोग, ये हमारे पास जो टू नंबर्स है ना, इसका हमको क्या करना है, डिफरेंस निकालना है। तो थर्टीन माइनस वन हम लोग किए तो क्या हमको मिल गया, यहाँ पे ट्वेल्व मिल गया। अब देखिए न्यूमेरिकल वैल्यू ज़्यादा किसका है, थर्टीन है, और इसका साइन क्या है अपना, माइनस है, तो हम लोग यहाँ पे क्या पुट करेंगे, माइनस। तो हमारा आंसर क्या आ गया, माइनस ट्वेल्व। तो हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, माइनस ट्वेल्व। ओके, और ये एक्स स्क्वायर हमारा रहेगा एज इट इज़. क्यों? क्योंकि एक्स स्क्वायर जो है ना हमारा वेरिएबल है और वेरिएबल हमारा चेंज नहीं करता है। ओके, कभी चेंज नहीं करेगा, चाहे आप ऐड कीजिए या फिर आप सब्ट्रैक्ट कीजिए, आपका वेरिएबल में कोई चेंज नहीं होने वाला है। तो हमारा आंसर क्या आ गया यहाँ पे, minus twelve x square. Clear. चलिए डी नंबर को चेक करते हैं। तो डी नंबर पे हमारे पास है, फर्स्ट में आप चेक करिए, ये है थ्री वाई, इसमें हमको माइनस करना है माइनस वाई को। तो आइए हम नोट करेंगे पहले पे, यहाँ पे लिखेंगे थ्री वाई और इसमें हमको माइनस करना है क्या, माइनस वाई। देखिए यहाँ पे माइनस वाई है, तो हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, माइनस वाई नोट करेंगे। चूँकि यहाँ पे माइनस साइन मेरा डबल आ जा रहा है, यहाँ पे माइनस और ये माइनस दो बार आ जा रहा है, तो इस केस में हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक ब्रैकेट लगा देंगे। ओके, ब्रैकेट हम पुट कर लेंगे। अब क्या होगा, ये जो माइनस साइन हमारा है और ये माइनस साइन है, दोनों हमारा मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो हमारे पास क्या आएगा ज़रा चेक कीजिए। तो ये हम अभी नोट करेंगे थ्री वाई को एज इट इज़, तो हमारे पास यहाँ पे आ गया थ्री वाई, और ये देखिए ये माइनस और ये माइनस आपस में क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। ओके, तो माइनस और माइनस मल्टीप्लाई को क्या आता है हमको, तो हम लोग जानते हैं माइनस इंटू माइनस जब भी होगा तो हमको क्या देगा, प्लस देगा। ओके, तो हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, बीच में प्लस आ जाएगा, ठीक है, और ये प्लस और ये हमारा वाई हो गया। ओके, समझ आ गया हम लोग को। तो अब देखिए ये हमारे पास न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट क्या मिल गया यहाँ से, प्लस थ्री और यहाँ पे प्लस वन, दोनों को ऐड किए हमको क्या मिलेगा यहाँ पर, हमको मिल जाएगा प्लस में फोर। तो हम लोग क्या लिखेंगे, फोर वाई, ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया four y final answer. Okay, तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग चेक करते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारे पास है ई नंबर। ओके, तो ई नंबर पे हम क्या करेंगे ना, हम पहले नोट करेंगे यहाँ पे आ, ये थ्री ए को। ओके, और इसमें माइनस करना है सेवन ए को, माइनस सेवन ए को। तो आइए हम नोट करेंगे, पहले हमको लिखना पड़ेगा यहाँ पर ई नंबर पे माइनस में थ्री ए। ओके, ये नोट कर लिए, और इसमें हमको माइनस करना है minus seven A, minus seven A. तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे माइनस सेवन ए, और चूंकि यहाँ पे माइनस साइन दो बार आ गया, एक बार यहाँ पर एक बार यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक ब्रैकेट ले लेंगे। ओके, ये देखिए हम ब्रैकेट ले लेते हैं यहाँ पर, है ना, ये ब्रैकेट हम ले लिए। ओके, चलिए ये ब्रैकेट लिए। अब देखिए अगला स्टेप में हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस में थ्री ए रहेगा अपने पास, और ये जो माइनस आप देख रहे हैं और ये माइनस आपस में क्या हो जाएगा ना, मल्टीप्लाई हो जाएगा। ओके, ये ध्यान रखिएगा, जब माइनस और माइनस मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो माइनस और माइनस को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको क्या मिलता है, प्लस मिलता है। तो हमारा यहाँ पे क्या आने वाला है, प्लस आने वाला है। क्यों आ रहा है ये हम समझ गए, ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लाई होके हमको प्लस दे रहा है, ठीक है। चलिए अब हमको प्लस मिल गया, और यहाँ पे क्या है हमारे पास सेवन ए, तो हम सेवन ए को वहाँ पे नोट लिखेंगे। ओके, सेवन ए लिखेंगे। अब देखिए हमारे पास क्या आ गया रिजल्ट, यहाँ पे है न्यूमेरिकल कोफिशिएंट माइनस थ्री और यहाँ पे है न्यूमेरिकल कोफिशिएंट प्लस सेवन। तो हम यहाँ पे लिखते हैं माइनस थ्री और यहाँ पे लिखते हैं प्लस सेवन। ओके, दोनों में डिफरेंट डिफरेंट साइन है, डिफरेंस निकालते हैं, क्या आएगा, माइनस फोर आएगा। और चूंकि बड़ा कौन है तो यहाँ पे देख सकते हैं सेवन मेरा बड़ा है, इसका साइन क्या है, प्लस, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, प्लस। तो हमारा आंसर क्या आएगा, प्लस फोर ए। ओके, तो हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, हमारा आंसर आएगा प्लस में फोर ए, ठीक है। ये हमारा हो गया फाइनल आंसर, क्लियर। चलिए हम एफ नंबर को चेक करते हैं। ओके, तो एफ नंबर में हमको क्या करना पड़ेगा, पहले लिखना पड़ेगा minus three A B C और उसमें हमको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा three A B C. Okay, चलिए आइए हम यहाँ पे पहले नोट कर लेते हैं। माइनस में माइनस में ए एफ नंबर है हमारे पास ना, तो एफ नंबर पे हम क्या लिखेंगे, पहले लिखेंगे minus three A B C और इसमें हमको माइनस करना है ये फर्स्ट जो है हमारे पास थ्री ए बी सी, तो हम यहाँ पे लिखेंगे three A B C. Clear है। अब देखिए हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमारे पास न्यूमेरिकल कोफिशिएंट है माइनस में थ्री, यहाँ भी न्यूमेरिकल कोफिशिएंट है माइनस थ्री। जब सेम साइन होता है तो आप याद कीजिए, हम आपको बताए थे पिछले वीडियोज में, सेम साइन होने पर हम लोग को क्या करना पड़ता है, ऐड करना पड़ता है और साइन वही देना है जो दोनों का है। तो यहाँ पे माइनस थ्री है और फिर से माइनस थ्री है, दोनों में सेम साइन है, दोनों को ऐड कर दिए सिक्स आ गया और दोनों का साइन क्या है, यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस है, तो हम लोग क्या यहाँ पे पुट करेंगे, माइनस साइन पुट करेंगे। ओके, तो हमारा आंसर क्या आने वाला है, हमारा आंसर आने वाला है माइनस सिक्स। ओके, तो देखिए हमारा आंसर आ गया यहाँ पे माइनस सिक्स। और चूंकि ये जो आप देख रहे हैं A B C, A B C ये क्या है हमारा वेरिएबल्स है। ओके, तो वेरिएबल्स हैं तो हम उसको चेंज नहीं करेंगे, वो हमारा एज इट इज़ रह जाएगा। तो हमारा आंसर यहाँ पे ए बी सी भी आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा हो गया फाइनल आंसर। क्लियर, तो बिल्कुल ही इजी है, हम लोग इजी वे में इसको सॉल्व कर लिए। ओके, तो चलिए अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की हम लोग बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू में हमारे पास क्या है, कॉलम मेथड का यूज करना है सब्ट्रैक्शन के लिए। ओके, सब्ट्रैक्ट करना है बस कॉलम मेथड का इस्तेमाल करके। तो आइए इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो कॉलम मेथड हम लोग जान रहे हैं, एडिशन में हम लोगों ने देख लिया था कि कॉलम मेथड में हम लोग कैसे ऐड करते हैं। ओके, तो आइए यहाँ पे हम क्या करेंगे, अभी सॉल्व करेंगे इसको। तो आइए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। ओके, तो पहले तो इसको हम रफ कर लें। ओके, चलिए इसको हम हटा लेते हैं। तो ये मेरा हट गया है। अब हम आते हैं यहाँ पे, पहले नोट करेंगे कॉलम मेथड में इसको कॉलम वाइज लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे चेक करते हैं हमारे पास क्या है, फ्रॉम है ना। तो ये जो है ये क्या है हमारा बाइनोमियल है। क्यों बाइनोमियल है, तो आप देख लीजिए इसमें टू टर्म्स हैं। कितने टर्म्स हैं, टू टर्म्स हैं। ओके, तो जब भी टू टर्म्स होता है तो हमारा क्या कहलाता है, बाइनोमियल कहलाता है। तो कोई बात नहीं, हम इसको एज इट इज़ नोट करेंगे। आइए हम पहले यहाँ पे ले लेते हैं ए नंबर और यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा टू एक्स और प्लस में लिखना पड़ेगा थ्री वाई। ठीक है, चलिए लिख दिए। अब हमारे पास ये पहला जो बाइनोमियल है इसको हम नीचे लिखेंगे, कहाँ पर, यहाँ पर नोट करेंगे। ठीक है, आइए नोट करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे थ्री एक्स और प्लस में टू वाई, नोट कर लिए। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करना है इस तरह से। ओके, आइए हम लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये मैंने लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, ये देखिए।
अब आगे हमको क्या करना पड़ेगा ना, साइन चेंज करना पड़ेगा। ये ध्यान रखिए, जब भी हम सब्ट्रैक्ट करेंगे कॉलम मेथड से तो साइन हमको क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। कहाँ साइन चेंज करना है, तो ये जो आप देख रहे हैं ना, इसमें हमको साइन चेंज करना पड़ेगा। वो कैसे होगा, तो आइए हम उसको अभी देखते हैं कैसे होगा। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं ना, ये हमारा जो थ्री एक्स है वो किसमें है, ये हमारा प्लस में है, है ना। तो इसको हम माइनस कर लेते हैं। क्या करेंगे, इसको हम माइनस कर लेते हैं। तो आइए यहाँ पे हम माइनस कर लिए, ओके। और दूसरा देखिए, ये हमारे पास क्या है ना, प्लस में है साइन, यानी कि प्लस टू है, तो इसको माइनस में कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, माइनस लिखेंगे, ठीक है। चलिए अब हमारा ये साइन चेंज हो चुका है। अब हमारा ये क्या हो गया, देखिए ये हमारे पास है आ, प्लस में थ्री वाई, ये हमारे पास प्लस में टू वाई नहीं रह गया, अब ये क्या हो गया, माइनस में टू वाई बन चुका है, ओके। चलिए न्यूमेरिकल कोफिशिएंट को चेक कीजिए। यहाँ पे न्यूमेरिकल कोफिशिएंट क्या है, प्लस थ्री, तो आप यहाँ पे प्लस थ्री नोट कर लीजिए। यहाँ पे न्यूमेरिकल कोफिशिएंट क्या है, प्लस टू नहीं है, माइनस टू हो चुका है, ओके, माइनस टू हो चुका है ये न्यूमेरिकल कोफिशिएंट। अब दोनों का आप निकालिए डिफरेंस, क्या मिलेगा, वन मिलेगा। और चूंकि डिफरेंट साइन है तो बड़ा नंबर क्या है, प्लस थ्री, उसका साइन क्या है, प्लस वन, तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, प्लस वन आ जाएगा, ओके। तो हमारा आंसर क्या आने वाला है यहाँ पर, जो आंसर आ जाएगा वो हमारा होगा वाई, और यहाँ पे वन वाई, तो ये प्लस में। तो आप ध्यान दीजिए, हम लोग वन को लिखते नहीं हैं तो वन को हम हटा लेंगे, तो हम सीधा क्या लिखेंगे यहाँ पे, बस केवल प्लस वाई लिखेंगे, ओके। चलिए अब नेक्स्ट यहाँ पे हम चेक करते हैं, ये हमारा क्या है, प्लस टू और ये हमारा माइनस थ्री। अब माइनस थ्री हो चुका है, तो ये प्लस टू और ये माइनस थ्री, ओके। दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, वन है। बड़ा नंबर कौन है यहाँ पे, बड़ा नंबर हमारा है थ्री और उसका साइन क्या है, माइनस में है, उसका साइन क्या है, माइनस में है, तो हम क्या लिखेंगे, माइनस। तो हमारा आंसर क्या आएगा, माइनस वन एक्स, ठीक है। तो ध्यान दीजिए हम लोग वन को लिखते नहीं हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको हटा देंगे, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, हमारा जो आंसर आएगा वो केवल एक्स माइनस में, ओके। तो हमारा ये फाइनल आंसर बन के आ जाता है माइनस एक्स प्लस वाई, ये हमारा हो गया फाइनल आंसर, ओके। तो इस तरह से हमको सब्ट्रैक्ट करना है कॉलम मेथड से। तो आइए हम और भी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, बी नंबर को सॉल्व करेंगे और आगे के भी सॉल्व करेंगे, तो हमारा कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो पहले हमको ये नोट करना पड़ेगा, ओके, ये जो हम देख रहे हैं इसको हम पहले नोट करेंगे, उसके बाद सेकंड में हम इसको नोट करेंगे नीचे। तो आइए हम नोट करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे थ्री बी स्क्वायर और माइनस में फोर ए स्क्वायर, ठीक है। अब इसी के जस्ट नीचे हमको नोट करना है ये, ओके, यहाँ पे हम नोट कर लेते हैं। आइए नोट करेंगे तो हमारे पास क्या है, ये ए स्क्वायर है, ये देखिए ए स्क्वायर है और ये क्या है, बी स्क्वायर है। तो हम ए वाले को ए के साथ नोट कर लेते हैं और बी वाले को बी के साथ नोट कर लेते हैं, ओके, हम चेंज कर लेते हैं। तो हमको यहाँ पे क्या नोट करना पड़ेगा, टू बी यहाँ पे नोट करना है, ओके, तो आइए हम यहाँ पे नोट करेंगे टू बी स्क्वायर, और चूंकि ये बी स्क्वायर किस में है, प्लस में है, तो हमारा यहाँ प्लस है। ओके, और ये देखिए ए स्क्वायर हमारे पास, तो ए स्क्वायर को हम किसके साथ नोट करेंगे, ए के साथ नोट कर लेते हैं। तो हमारा ये भी प्लस में है, तो हम यहाँ पे ए स्क्वायर को प्लस में नोट कर लिए। चलिए एक लाइन हम ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, अब हमको क्या करना है, हमको करना है साइन चेंज। क्या करना है, साइन चेंज करना है। ओके, ध्यान रखिएगा। तो साइन चेंज करना है तो ये मेरा प्लस में दिख रहा है तो हम यहाँ पे माइनस पुट करेंगे, और ये मेरा प्लस में है तो यहाँ पे माइनस पुट कर लेते हैं। ओके, आइए हम साइन को चेंज करते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे क्या कर लिए माइनस, और यहाँ पे हम क्या कर लिए माइनस। क्यों? क्योंकि ये हमारा प्लस में है। ओके, ये हमारा क्या है, प्लस में है, और ये भी हमारा प्लस में है, तो हम दोनों का साइन चेंज कर दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन का काम करते हैं। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या है हमारे पास, कोफिशिएंट कितना है, माइनस में फोर है, और यहाँ पर कोफिशिएंट क्या है, वन है, लेकिन यहाँ पे अब माइनस हो चुका है तो ये माइनस में वन हो गया हमारा। ओके, अब चेक कीजिए, ये माइनस और ये माइनस है ना, माइनस फोर माइनस वन दोनों में क्या है, सेम साइन है। तो सेम साइन होने के केस में हम क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर लेंगे। तो दोनों को ऐड करेंगे तो हमको मिलेगा फाइव, और चूंकि दोनों का साइन क्या है माइनस, तो हम यहाँ पे लगाएंगे माइनस, तो हमारा क्या आएगा आंसर, माइनस में फाइव। तो हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, हम नोट करेंगे माइनस में फाइव ए स्क्वायर। ओके, ये हमारा इन दोनों का सम आ चुका यहाँ पर। ठीक है, चलिए अब इसी तरह से हम यहाँ पर सम निकाल लेते हैं। तो यहाँ हम चेक करते हैं हमारे पास न्यूमेरिकल कोफिशिएंट क्या है, ये है प्लस में और ये है माइनस में। तो प्लस में हमने लिख लिया यहाँ पे थ्री और माइनस में हमने लिखा टू। ओके, अब हम दोनों का निकालते हैं डिफरेंस। क्यों, दोनों में डिफरेंट साइन है, तो दोनों का डिफरेंट साइन है तो हमको मिलेगा वन, और चूंकि बड़ा नंबर कौन है, प्लस में थ्री, तो हम यहाँ पे पुट करेंगे प्लस वन। ओके, तो हमारा आंसर क्या आने वाला है, प्लस प्लस में आएगा, प्लस वन बी आएगा, प्लस वन बी स्क्वायर आएगा। तो वन को तो हम लिखेंगे नहीं। ओके, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, केवल और केवल बी स्क्वायर। ठीक है, और ये हमारे पास फाइनल आंसर आ जाता है। ओके, ये हमारा हो गया final answer, minus B square minus five A square. Okay, इस तरह से हमने सेकेंड नंबर क्वेश्चन को यहाँ पे क्या किया, सॉल्व कर लिया है। चलिए सी नंबर को सॉल्व करते हैं। तो सी नंबर पे हमने ये नोट कर लिया, ये देखिए। ओके, ये हमारा पास यहाँ पे हमने नोट कर लिया। अब जस्ट ये जो फर्स्ट वाला है ये हम यहाँ पे नोट करेंगे इसके नीचे। तो आइए हम नोट करते हैं, हमारे पास क्या है देख लीजिए, five x square y minus three x y square. तो हम यहाँ पे नोट करेंगे फाइव एक्स स्क्वायर वाई और माइनस में थ्री एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं। अब हमको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, पहले तो साइन को चेंज करना है। ओके, जब भी हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हम लोग ये ध्यान रखेंगे कि क्या करना है, हमारा साइन चेंज होना चाहिए। किसका, तो ये जो जिसको हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं उसका साइन हमको चेंज कर देना है। ओके, तो आइए हम साइन चेंज कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं ये हमारे क्या है, प्लस में है, प्लस में फाइव एक्स है, तो ये हमारा अब यहाँ पे हो जाएगा माइनस, ठीक है। और यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या है, माइनस में थ्री एक्स है, तो साइन चेंज कर रहे हैं तो ये हमारा हो जाएगा अब प्लस। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखिए। चलिए अब यहाँ पे हम चेक करेंगे, ये हमारा कोफिशिएंट क्या है, प्लस में फोर, और ये हमारा कोफिशिएंट क्या है, प्लस में थ्री। ओके, तो इसको हम क्या करेंगे ना, अभी ऐड कर लेते हैं। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे प्लस में फोर और ये प्लस में थ्री। अब ये माइनस में नहीं रह चुका है, ये चेंज होके प्लस हो चुका है। ओके, अब दोनों में सेम साइन है तो ऐड कर लिए तो हमको क्या मिल गया, प्लस में सेवन। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, सेवन एक्स वाई स्क्वायर। ओके, ये देखिए जो एक्स वाई स्क्वायर है, एक्स वाई स्क्वायर, ये हमारे क्या है ना, ये हमारे हैं वेरिएबल। तो वेरिएबल कभी भी चेंज नहीं करता है, वो एज इट इज आएगा। तो हमारा एक्स वाई यहाँ, एक्स वाई स्क्वायर यहाँ पे आ चुका एज इट इज. अब साइन की बात करेंगे तो यहाँ पे कौन सा साइन आएगा, प्लस आएगा। क्यों आएगा ये हम जान गए हैं। चलिए अब हम बात करते हैं सेकेंड। यहाँ पे हमारे पास है माइनस टू और ये बन चुका है माइनस में फाइव, तो माइनस टू और ये माइनस फाइव, देखिए दोनों में क्या है ना, सेम साइन है, सेम साइन है तो हम दोनों को ऐड कर लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, सेवन, और चूंकि यहाँ पे साइन क्या है माइनस, तो हमारा आंसर आएगा माइनस सेवन। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे minus seven x square y. तो ये हमारा फाइनल आंसर आ जाता है। ये देखिए हमारा फाइनल आंसर आ गया। Okay, minus seven x square y plus seven x y square. Okay, चलिए हम नेक्स्ट अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर जो है हमारा डी। ओके, डी नंबर को हम लोग सॉल्व करते हैं। आइए, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ये हमारा क्या है ना, सेकेंड है, है ना। इसको हम पहले यहाँ पे नोट कर लिए। अब जस्ट इसके नीचे हम नोट करेंगे फर्स्ट जो हमारा ट्राइनोमियल है। ओके, ट्राइनोमियल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इसमें थ्री टर्म्स हैं। तो आइए इसको हम नोट करेंगे। हमारे पास ये आएगा टू ए माइनस में थ्री बी और प्लस में फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लिए। अब करेंगे हम लोग क्या, साइन चेंज। साइन चेंज करना है हमको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी हम लोग कॉलम मेथड से सॉल्व करें तो साइन चेंज। तो यहाँ पे प्लस में टू है, ओके, तो हमका हमको क्या करना पड़ेगा, माइनस। और ये चेक कीजिए यहाँ पे क्या है ना, माइनस में थ्री है, तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे, प्लस। और ये देखिए हमारे पास में प्लस फाइव है, तो इसको हम क्या कर लेंगे, माइनस, ठीक है। तो आइए इसको हम कर लेते हैं।
तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस और यहाँ पे करेंगे प्लस और यहाँ पे करेंगे माइनस। चलिए अब हमको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप इसको ऐड करना है। तो ये है माइनस टू और ये अब हो चुका है माइनस फाइव। तो माइनस टू और माइनस फाइव दोनों में सेम साइन है तो दोनों को ऐड करेंगे सेवन और साइन क्या देंगे, दोनों में यहाँ पे देखिए माइनस है तो सेम साइन हमको माइनस देना है, हमको क्या आ जाएगा, माइनस सेवन आ जाएगा। तो हमारा आंसर यहाँ पे होगा माइनस में सेवन। क्लियर। अब देखते हैं हमारे पास ये बी नंबर पे यहाँ पे कोफिशिएंट क्या है, माइनस में वन है और यहाँ पे क्या है, ये माइनस थ्री अब नहीं रह गया, अब क्या हो चुका है ये, ये प्लस थ्री हो चुका है। ओके, ध्यान दीजिए, तो हम यहाँ पे नोट करेंगे माइनस वन और यहाँ पे नोट करेंगे क्या, प्लस में थ्री। ठीक है, अब दोनों में डिफरेंट साइन है तो क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट डिफरेंस लेंगे, तो प्लस थ्री माइनस वन ये हमको टू मिलने वाला है और साइन क्या देंगे, तो बड़ा नंबर कौन है, थ्री, उसका साइन क्या है, प्लस, तो हमारा क्या आएगा, प्लस टू। तो आइए हम यहाँ पे नोट करेंगे प्लस में टू और इसके साथ आप देखिए वेरिएबल क्या है, बी, तो जब बी वेरिएबल है तो हम लोग यहाँ पे क्या नोट करेंगे, बी। ओके, तो ये हो गया। अब नेक्स्ट हम आगे बढ़ लेते हैं यहाँ पे, तो यहाँ देख रहे हैं हमारे पास क्या है, प्लस में फाइव और माइनस में टू, तो हम नोट करेंगे प्लस फाइव माइनस में टू। देखिए दोनों में डिफरेंस साइन है, हम डिफरेंस लेंगे तो थ्री, और यहाँ बड़ा कौन है, तो बड़ा है हमारे पास प्लस फाइव, तो साइन क्या आएगा, प्लस थ्री, तो प्लस थ्री हमारा आ गया अल्टीमेटली। तो हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, हम नोट करेंगे प्लस थ्री, और यहाँ पे कोफिशिएंट की बात करें तो कोफिशिएंट ए है, तो हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे ए। ओके, तो हमारा क्या आ गया फाइनल आंसर, ये हमारा आंसर आ गया plus three A plus two B minus seven. Okay, इस तरह से हम लोग सॉल्व करते हैं कॉलम मेथड से। ठीक है, तो अब चलिए हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे सॉल्व करेंगे ई और एफ, उसके बाद कर लेंगे वीडियो को स्टॉप। ओके, तो पहले हम लोग ई नंबर को सॉल्व करते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे नोट कर लिया है, ये हमारे पास जो दोनों हैं ये मैंने नीचे लिया है और ये हमने ऊपर लिया है। ओके, ठीक है, चलिए अब इसको हम क्या करते हैं यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो इसके लिए हमको यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करना है और हमको क्या करना है, साइन चेंज करना है। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है साइन चेंज करना। तो आप देखिए यहाँ पे क्या हमारे पास प्लस है, प्लस है ना, तो हम क्या नोट करेंगे यहाँ पे माइनस, साइन चेंज कर दिए। यहाँ देखिए हमारे पास क्या है प्लस, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे माइनस, और ये देखिए हमारे पास क्या है माइनस, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे प्लस कर देंगे। ठीक है, ये साइन चेंज हो गया। अब साइन चेंज होने के बाद हम इसको करेंगे ऐड। तो यहाँ पे कोफिशिएंट कितना है माइनस वन, और यहाँ पे कोफिशिएंट कितना है प्लस वन, ये प्लस हो चुका है, आप ध्यान रखिएगा। ओके, तो हमारे पास माइनस वन और ये plus one, minus one plus one क्या देगा जीरो, तो इसका मतलब ये हमारा कैंसिल हो जाएगा। हम इसको क्या कर लेते हैं कैंसिल, माइनस आर और ये प्लस आर कैंसिल हो गया। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हम बात करते हैं दूसरा क्यू के बारे में बात करें तो क्यू का कोफिशिएंट यहाँ कितना है, माइनस वन, और यहाँ पे कोफिशिएंट क्या है, माइनस वन, दोनों जगह ये माइनस हो चुका है। ओके, तो हमारे पास माइनस वन और माइनस वन, चूँकि सेम साइन है तो ऐड हो जाएगा और साइन क्या रहेगा, माइनस का, तो हमारा क्या आ गया, माइनस टू। तो हम लोग यहाँ पे क्या नोट करने वाले हैं, हम लोग यहाँ पे नोट करने वाले हैं माइनस टू, और वेरिएबल क्या है, तो वेरिएबल यहाँ पे क्यू है तो क्यू यहाँ पे आ जाएगा। ओके, और ये आर का जो टर्म है, ये आर का टर्म हमारा कैंसिल हो चुका है यहाँ पर। ठीक है, तो नेक्स्ट चलेंगे हम यहाँ पे पी वाले टर्म्स को देखते हैं। तो पी पे यहाँ पे कोएफिशिएंट माइनस वन, यहाँ पे कोएफिशिएंट माइनस वन, तो माइनस वन और ये माइनस वन क्या हो गया, माइनस में टू, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, माइनस टू, और वेरिएबल क्या है यहाँ पे, पी, तो पी मेरा नीचे आ जाएगा, तो हम यहाँ पे पी नोट कर लिए। ओके, तो हमारा आंसर क्या आ गया, ये आंसर हो गया हमारे पास माइनस टू पी और माइनस टू क्यू। ओके, ये हमारा आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो कि है एफ नंबर। ओके, और यहाँ पे हम लोग कर लेंगे वीडियो को स्टॉप, और थर्ड नंबर जो क्वेश्चन है इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेसन में बनाएंगे। ओके, आइए तो हम इसको कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट वाले को नोट कर लिया है, ये देखिए। अब जस्ट इसके नीचे जिसको हमको सब्ट्रैक्ट करना है उसको हम नीचे लिखेंगे। ठीक है, तो इसको हम नीचे नोट कर लेते हैं। तो हमारे पास है ये ए क्यूब, ए क्यूब नोट किए और प्लस में है बी क्यूब, बी क्यूब को नोट किए और माइनस में है थ्री ए बी सी, इसको नोट कर लिए। चलिए एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं। अब मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग्स क्या है, तो आप जानिए साइन को चेंज करना। ओके, साइन को चेंज करना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है सब्ट्रैक्ट करने के लिए। तो आइए हम लोग साइन को यहाँ पे चेंज करते हैं। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास ये जो है आ, प्लस में थ्री है, यहाँ पे माइनस में थ्री है। तो साइन चेंज किसका करेंगे, हम साइन चेंज करेंगे ये जो हमारा है जिसको हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं उसका साइन चेंज करेंगे। तो देखिए ये हमारे पास है प्लस में थ्री, माइनस में थ्री, यहाँ पे हम क्या कर देंगे, यहाँ पे हम कर देंगे प्लस थ्री। ओके, यहाँ पे देखिए बी हमारे पास क्या है, बी क्यूब हमारे पास प्लस में है, तो हम यहाँ पे कर देंगे माइनस बी क्यूब। और यहाँ पे चेक कीजिए ये ए क्यूब क्या है, प्लस में है, तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे माइनस ए क्यूब। क्लियर, ये साइन हमारा चेंज हो चुका है। ओके, साइन हमने चेंज कर चुका है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे कोफिशिएंट देखिए, यहाँ पे न्यूमेरिकल कोफिशिएंट क्या है थ्री, और यहाँ पे न्यूमेरिकल कोफिशिएंट क्या है थ्री, यानी कि प्लस थ्री। तो प्लस थ्री यहाँ पर भी है और प्लस थ्री यहाँ पर भी है, सेम साइन है तो ऐड होकर क्या मिलेगा प्लस सिक्स। ओके, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, हम यहाँ लिखने वाले हैं सिक्स ए बी सी। और ए बी सी क्यों, चूँकि ए बी सी हमारा है वेरिएबल और ये जो वेरिएबल है इसको हम चेंज नहीं करते हैं एडिशन में। ओके, तो ए बी सी आ गया। चलिए फर्स्ट वाला तो हमारा ऐड हो चुका है यहाँ पर, अब आते हैं हमारे पास जो है सेकेंड टर्म, ये हमारे पास बी क्यू है और यहाँ हम देखते हैं कोफिशिएंट क्या है। यहाँ पे कोफिशिएंट हमारे प्लस वन दिख रहा है, यहाँ पे कोफिशिएंट क्या है माइनस वन। ये प्लस में अब नहीं है, ये क्या हो चुका है माइनस हो चुका है। ओके, तो अभी हम दोनों को देखेंगे तो प्लस वन और यहाँ पे माइनस वन। अब देखिए दोनों डिफरेंट है तो ये हमको क्या मिलेगा जीरो। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये टर्म हमारा हो जाएगा कैंसिल आउट। तो इसको हम कैंसिल कर देते हैं। ओके, तो आइए हम इसको कैंसिल कर दें, माइनस बी और ये ये बी और B, B Q B Q हमारा क्या हो गया कैंसिल हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट हम यहाँ पे देख रहे हैं हमारे पास है ए क्यू वाला। तो ए क्यू में यहाँ कोफिशिएंट चेक कीजिए, माइनस वन, यहाँ पे क्या है माइनस वन। ओके, क्यों माइनस वन है, क्योंकि यहाँ पे पहले तो था प्लस, लेकिन अब ये माइनस हो चुका है। तो हम यहाँ पे लेंगे माइनस वन, यहाँ पे लेंगे माइनस वन। ओके, तो आइए हम इसको ले लेते हैं। यहाँ पे minus one minus one minus one minus one क्या हो जाएगा माइनस में टू हो जाएगा। क्यों, क्योंकि सेम साइन है तो ऐड हो जाएगा और क्या आ जाएगा माइनस टू। तो हमारा आंसर क्या आने वाला है माइनस टू और इसके साथ क्या आएगा ए क्यू। ओके, और यहाँ ध्यान दीजिए यहाँ पे हमने ये प्लस और ये प्लस, तो हमारा साइन यहाँ पे क्या होगा प्लस में सिक्स होगा, तो यहाँ पे प्लस में सिक्स लिखेंगे। ओके, तो हमारा आंसर क्या आ गया minus two A cube plus six A B C, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। ठीक है, तो हम यहाँ पे कर लेते हैं वीडियो को स्टॉप। और तो आज के वीडियो लेसन में बस इतना ही। ओके, और नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे आगे आने वाले वीडियोज़ में, और उसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या तो फिर आप आई बटन से वहाँ पे जा सकते हैं। तो आज के वीडियो लेसन में बस इतना ही। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Okay, also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.